if omega is the imaginary cube root of unity then what is this इसके लिए में आपकोछ formula पता होने चाहिए 1 plus omega plus omega square यह कितना तो 0 होता है और omega cube कितना होता है 1 अब इस 2 और 2 plus omega square 2 omega square को साथ में रख लेते हैं और 2 common ले लेते हैं तो क्या बचेगा 1 plus omega square minus omega और उसकी पावर कितना 27 1 plus omega square के value कितना है कि minus omega तो यह 2 minus omega और minus omega और उसकी पावर 27 तो कितना अगया minus का 3 omega और उसकी पावर 27 तो minus 3 की पावर 27 और omega की पावर 27 का मतलब गयता 3 into 9 omega cube कितना दबान तो कितना बचेगा minus 3 की पावर 27 यानिकि minus 3 power 27 क्योंकि odd number है power जो है odd है तो 27 अगर माइनस 1 की पावर में आगा माइनस तो यह आगा माइनस 3 की पावर 27